अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब? तो आज हम यहाँ पर बनाने जा रहे हैं बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही डिलीशियस और चटपटी सी हम यहाँ पर lauki ke pakode बनाने जा रहे हैं, जो कि खाने में बहुत ही मज़ेदार है, बहुत ही डिलीशियस है और बनाना बहुत ही आसान है, बिल्कुल झटपट से ये बन जाता है। तो चलिए फटाफट से हम इसको बनाना शुरू करते हैं। तो हमने यहाँ पर एक आधी लौकी ले ली है, जो कि जिसको कौली लौकी भी कहते हैं, बिल्कुल नरम वाली जो होती है, सॉफ्ट सॉफ्ट वाली, वही हमने ली है। और इसको इस तरीके से हम स्लाइस में कट कर देंगे। आप चाहें तो स्लाइसर से भी कट कर सकते हैं, लेकिन चाकू से भी काटेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। तो ये देखिए लौकी को हमने अच्छी तरीके से कट कर लिया है। तो इसको अब एक बाउल में रख लेते हैं, साइड में रख लेते हैं। और चलिए अब हम यहाँ पर एक बैटर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले हम यहाँ पर चटनी पीस लेंगे, जो जिससे कि हमारी लौकी के पकौड़े चटपटे बनेंगे। तो एक मुट्ठी हमने धनिया की पत्ती ले ली है, आठ से दस हरी मिर्च हमने यहाँ पर ले ली है और एक छोटी हमने यहाँ पर पोटली लहसुन की ले ली है। इसको तोड़कर हमने डाल दिया है और इसको हम अच्छी तरीके से बिना पानी की चटनी बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर एक बाउल ले लेते हैं हम, यहाँ पर मिक्सिंग बाउल ले लेंगे और इसमें हम डाल देते हैं एक कप अच्छे से भरकर बेसन डाल देंगे और आधा टीस्पून हम इसमें डाल देते हैं जीरा और आधा टीस्पून हम इसमें डाल देंगे चिली फ्लेक्स और आधा टीस्पून हम इसमें डाल देते हैं नमक। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और ये जो हमने चटनी बनाकर, सूखी चटनी बनाकर तैयार की थी, वो हम इसमें डाल देते हैं। और अब हम इसमें पानी डालेंगे और अच्छा सा हम गाढ़ा सा घोल बनाकर तैयार कर लेंगे। तो अच्छी तरीके से इसको हम विस्कर की मदद से अच्छी तरीके से विस्क कर लेंगे, अच्छे से घोल लेंगे ताकि इसमें कोई लम्स ना हो। तो ये देखिए गाढ़ा सा घोल हमारा बनकर तैयार हो चुका है। तो इसमें दो चुटकी हम यहाँ पर मीठा सोडा डाल देंगे या खाने वाला सोडा जो होता है वो हम डालकर अच्छे तरीके से इसको हम मिक्स कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से गाढ़ा घोल बनकर तैयार हो चुका है। तो इसमें लौकी के जो स्लाइसेस हमने काटे थे वो हम इसमें डाल देते हैं और अच्छे से डिप करके हम अच्छे तरीके से कढ़ाई में इसको फ्राई कर लेंगे। तो चलिए कढ़ाई की तरफ चलते हैं। तो कढ़ाई में हमने तेल गरम करने को रखा हुआ था, तेल हमारा अच्छी तरीके से गर्म हो चुका है। तो बेसन में लपेटते हुए लौकी के टुकड़े को हम इस तरीके से तेल में डाल देंगे और अच्छी तरीके से फ्राई करेंगे। तो ये देखिए जितने भी पीसेस कढ़ाई में आते हैं उतने डाल दीजिए। बहुत ज़्यादा डालेंगे तो ये आपस में चिपक जाएंगे, इसलिए बस थोड़ा-थोड़ा करके ही इसको फ्राई कीजिए। तो इतने मैं पकौड़े यहाँ पर डाल रही हूँ लौकी के स्लाइसेस जो हमने, अभी इसको पलट लेते हैं।
दोनों तरफ़ से अच्छी तरीके से क्रिस्पी होने तक अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। तो इस तरीके से पहले हम इसको पलट लेते हैं और काफ़ी मज़ेदार ये पकौड़े बनकर तैयार होते हैं, काफ़ी चटपटे क्रिस्पी बनकर तैयार होते हैं। तो आप भी लौकी के पकौड़े ज़रूर बनाइए, बहुत ही मज़े के लगते हैं। तो ये देखिए पकौड़े हमारे जो लौकी के अच्छी तरीके से क्रिस्पी फ्राई हो चुके हैं और इसका कलर भी चेंज हो चुका है। तो इसको अब हम निकाल लेते हैं, दूसरे एक प्लेट में निकाल लेते हैं, एब्जॉर्बिंग पेपर पर रख लेंगे और इसको निकाल लेते हैं। तो ये देखिए सारे पकौड़े को हमने बनाकर तैयार किया। इसी तरीके से और भी जो पकौड़े हैं वो बनाकर हम तैयार कर लेंगे। सारे पकौड़े यहाँ पर बनकर तैयार हो चुके हैं। तो इनको हम सर्व करेंगे। तो ये देखिए टमाटर सॉस के साथ हमने यहाँ पर इसको सर्व किया है। आप चाहें तो इसे ऐसे भी खा सकते हैं। तो ये हमारे lauki ke pakode बनकर तैयार हैं, इसको हमने सर्व किया है। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो, ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएँ ये lauki ke pakode की रेसिपी आपको कैसी लगी, ये वीडियो आपको कैसी लगी।